गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स हम बिजनेस सर्विसेज के बारे में कर रहे थे, जिसमें हमने पहली सर्विस पढ़ी बैंकिंग। अब सेकंड है हमारी insurance. Insurance and introduction. Insurance क्या होती है, उसकी इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे। सबसे पहले इसका मीनिंग कि insurance क्या होती है। Insurance is a contract where one party takes the responsibility of the risk of other party in exchange of some fixed fee. इसका अर्थ ये हुआ कि एक ऐसा अनुबंध है बीमा जिसमें एक पार्टी दूसरी पार्टी से एक निश्चित, एक फिक्स्ड फ़ी या एक निश्चित फीस लेकर जो है उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है, उसका रिस्क है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अपने ऊपर ले लेती है। As per the contract the first party which is taking the responsibility of risk of another party promises to pay a fixed amount of money to the second party either at the end of a fixed period or at the happening of some event. इस अनुबंध के अंतर्गत क्या होता है कि जो बीमा कंपनी होती है, बीमा करने वाले को एक निश्चित अवधि की समाप्ति पर या तो एक फिक्स्ड पीरियड खत्म हो जाए या at the happening of some event या किसी घटना के घटित होने पर निश्चित धनराशि देने का जो है वो प्रॉमिस करती है, जिसके बदले में बीमा कराने वाला व्यक्ति बीमा कंपनी को एक फिक्स्ड फी जो है या फिक्स्ड अमाउंट जो है वो देता है। हुआ क्लियर कि नहीं? एक बार फिर से सुन लो। इन सिंपल वर्ड्स मैं बता रही हूँ आपको कि insurance जो होती है ये एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट होता है, इसमें दो पार्टीज होती हैं, एक बीमा करने वाला और दूसरा बीमा करवाने वाला। जिसने बीमा करवाना है वो एक निश्चित अमाउंट देगा बीमा करने वाले को, और बीमा करने वाला उसकी जो रिस्क होगा उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो अपने ऊपर ले लेता है। अब उसको किस प्रकार का रिस्क, रिस्क जो है वो हो सकता है? ये रिस्क जो है अगर उसने अपनी किसी एसेट का या अपनी किसी गुड्स का बीमा करवाया है या अपनी लाइफ insurance करवाई है, तो अगर किसी घटना के घटित होने पर, घटना का मतलब है अगर वो व्यक्ति मर जाता है या उसकी किसी एसेट वगैरह को या माल को नुकसान पहुंचता है, तो जो है वो बीमा कंपनी कंपनसेशन दे देती है। या फिर अगर उसने अपनी लाइफ insurance 10 साल की करवाई है तो जैसे ही 10 साल वो पूरे होंगे तो वो बीमा कंपनी जो है वो उसको अमाउंट जो है वो दे देगी।
या फिर जैसे माल या एसेट का बीमा करवाया है तो ये एक साल से ज़्यादा नहीं होता, इसका पीरियड होता है एक साल। तो जैसे ही एक साल के अंदर अगर नुकसान होता है तो तभी जो है वो उसकी कंपनसेशन मिलती है, अदरवाइज़ नहीं मिलती। सिर्फ लाइफ insurance एक ऐसी insurance है जिसमें जो है अगर घटना घटित हो तब भी पैसे मिलते हैं और अगर घटना घटित ना हो, टाइम पीरियड पूरा हो जाए तब भी अमाउंट जो है वो पूरा मिल जाता है। तो फिर से सुन लो, insurance में एक पार्टी जो है वो दूसरी पार्टी का रिस्क जो है वो अपने ऊपर ले लेती है और बदले में उससे कुछ फ़ी लेती है। तो जो बीमा करवाने वाला व्यक्ति होता है, अगर उसको कोई नुकसान पहुंचता है किसी घटना के घटित होने पर ही बीमा करने वाला यानी कि बीमा कंपनी जो है वो उसकी कंपनसेशन करती है। अब हम करेंगे इसके Terminology. बेसिक Terminology मतलब शब्दकोश। Insurance में कौन कौन से शब्द जो है वो प्रयोग होते हैं। तो पहला है जैसे इंश्योरर। इंश्योरर कौन होता है? One who does the insurance, जो insurance करता है। और who takes the responsibility of risk, जा या जो जोखिम की रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर ले लेता है उसे इंश्योरर कहते हैं, यानी कि बीमा कंपनी। सिंपल उसमें अगर कहें तो हम कह सकते हैं बीमा कंपनी या बीमा करता, उसको हम insurance इंश्योरर कहते हैं। जो insurance करता है उसे हम इंश्योरर कहते हैं।